दोस्तों, ये अपने पिछले टॉपिक जो था CSS list properties, उसका सेकंड पार्ट है। कुछ एक प्रॉपर्टीज़ बची हुई थी, ठीक है। पिछले वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था आपका list style type, list style image, list style type none. अभी की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे list style properties, sorry position, then list style की जो शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी है वो, और कलरिंग भी बताएंगे अब किस तरीके से हम लिस्ट के अंदर कर सकते हैं। तो अपनी फाइल ओपन कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप डोमेन नेम या वेब होस्टिंग सर्विसेज परचेज करने का प्लान कर रहे हो तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम से ले सकते हैं। प्लान्स इनके काफ़ी अफोर्डेबल है, फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से स्टार्ट होते हैं। लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, pure S S D disk space आपके लिए अवेलेबल रहता है। फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड करते हैं, साथ ही साथ three sixty degree malware protection भी आपको मिलता है। उसके अलावा जो स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं जैसे कि Imunify three sixty, Imunify A V plus, then email spam protection, magic spam protection, वो सब आपको मिलता है। फ्री वेब डिज़ाइनिंग या वेब बिल्डर टूल आप इसे बोल दीजिए, बिना आप कोडिंग के नॉलेज के एक अच्छी खासी Website आप बना सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री में इनकी तरफ से आपको अवेलेबल करवाई जाती है। कस्टमर सपोर्ट बिल्कुल ऑसम है इनका, twenty four into seven available रहता है। नाइन प्लस जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे इनके सर्वर्स अवेलेबल है, जैसे कि India, UK, US, German, France, Singapore and Canada. तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सो अभी <clears throat> सबसे पहले लिस्ट के ऊपर कर रहे हैं तो हम एक अनऑर्डर्ड लिस्ट ले लेते हैं, ठीक है। लिस्ट के अंदर हम रखेंगे कुछ भी, आप ले लो एलजी मोबाइल ब्रांड से ले लेते हैं, then Nokia, Apple, Samsung, enough रहेगा। स्टाइलिंग करना स्टार्ट करते हैं। अनऑर्डर्ड लिस्ट दिखा देता हूँ एक बार मैं आपको, ठीक है। ये आपकी आ गई अनऑर्डर्ड लिस्ट जिसके अंदर आगे बुलेट्स लगी हुई हैं। तो ओके, तो पोजीशन की बात कर लेते हैं, जो हमारा फोर्थ टॉपिक है, लिस्ट स्टाइल टाइप पोजीशन। तो लिस्ट स्टाइल पोजीशन आ गया। पोजीशन के अंदर आप देखोगे क्या क्या है इसमें, inside, outside and inherit. Position से पहले मैं एक काम करता हूँ, बॉर्डर बना लेता हूँ यहाँ पे और आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से काम करता है, ठीक है। बॉर्डर मैंने ले लिया टू पी एक्स सॉलिड, सिंपल सा, सही है। ये आ गया बॉर्डर। एक काम और करते हैं, Margin top three pix margin ले लेते हैं। देखिए क्या हुआ कि लिस्ट आ गई, लिस्ट के जो एक एक एलिमेंट है उसके बाहर बॉर्डर आ गया जिसकी थिकनेस है टू पिक्सल और इनके टॉप में मार्जिन है थ्री पिक्सल का। ओके, बुलेट्स यहाँ पे आ गई। तो अभी जो पोजीशन की बात हो रही है ना, पोजीशन के अंदर देखो क्या क्या है आपका, inside outside and inherit. Inherit को छोड़ दीजिए, इनसाइड आउटसाइड देख लीजिए, ठीक है। अभी क्या है, आपको क्या दिख रहा है ये कि ये जो बुलेट्स आपके ऑलरेडी आउटसाइड है, तो इस चीज़ को इनसाइड बनाने के लिए आप लिस्ट स्टाइल पोजीशन प्रॉपर्टी का यूज़ करके आप इसे इनसाइड कर सकते हो। रिफ्रेश करके देखिए, ये हो गया। क्या हुआ कि बुलेट्स जो थी वो इनसाइड आ गई, और वही आउटसाइड का जो बाय डिफ़ॉल्ट थी वो आउटसाइड ही थी, क्योंकि आपने बॉर्डर जो है लिस्ट का लिया था। ये देखिए क्या है, बुलेट्स आउटसाइड आ गई। तो ये इनसाइड आउटसाइड जो लिस्ट का जो स्टाइल पोजीशन है उसमें सिर्फ इनसाइड आउटसाइड ही होगा कि जो आपके डॉट्स हैं, ये बुलेट्स हैं, ये कहाँ रहेंगे, इनसाइड रहेंगे या आउटसाइड रहेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट है, शॉर्ट हैंड के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, पहले मैं आपको कलर बता देता हूँ कि लिस्ट के अंदर जो है आप लिस्ट को भी स्टाइल कर सकते हो कलरिंग के थ्रू। तो लिस्ट टाइप, तो लिस्ट टाइप को मैं क्या करता हूँ, नन कर देता हूँ। लिस्ट स्टाइल टाइप को मैंने कर दिया नन, उससे क्या होगा, बुलेट्स हट गए। ओके, सो कलर का कुछ नहीं है, कलर का आपको पता ही है, बैकग्राउंड कलर आप करोगे तो बैकग्राउंड कलर आप करोगे कुछ भी, और ग्रीन कर दो तो ये बैकग्राउंड कलर इसका ग्रीन हो जाएगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो ये background colour, normal colour, colour की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है ना वो लिस्ट के ऊपर आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। कहने का मतलब ये है। We can also style list with colours to make them look a little more interesting. तो कलर की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है आप अधिकतर प्रॉपर्टीज़ पे लगा सकते हो, चाहे वो बैकग्राउंड कलर है या सिंपल आपका कलर है। देखिए क्या हुआ, बैकग्राउंड कलर ग्रीन हो गया और इसका कलर क्या हो गया आपका, रेड हो गया। <clears throat> स्टाइल टाइप को नन को यहाँ से हटाओगे तो बुलेट्स आपको दिखने को मिलेंगे यहाँ पे, ये देखो। ओके, तो अभी जो है लास्ट अपना क्या था, शॉर्ट हैंड। तो शॉर्ट हैंड के बारे में आपको बताता हूँ।
शॉर्ट हैंड का सिर्फ इतना है कि जहाँ पे आप list style type, list style position या इमेज करते हो ना, वहाँ पे सिर्फ आपको लिस्ट स्टाइल करना है। ओके, उसके बाद आपको सबसे पहले देखो क्या आ गया, सबसे पहले क्या है, लिस्ट टाइप डालती, इसके अंदर क्या आ गया, इनिशियल, अनसेट, आर्मेनियन सर्कल। समझ में आ रहा है क्या है ये? ये बुलेट्स है, यानी लिस्ट स्टाइल टाइप है। तो सबसे पहले इतना सा आपको आइडिया होगा कि जब आप लिस्ट स्टाइल लिखोगे तो सबसे पहले आपको टाइप बताना है कि किस टाइप के आपको बुलेट्स चाहिए, आप स्क्वायर डाल दो। डन। शॉर्ट हैंड की बात कर रहा हूँ, दिखा देता हूँ। सर्कल से क्या हो गया, ये स्क्वायर आपका आ गया है। देन उसके बाद पोजीशन, इसकी पोजीशन आउटसाइड या इनसाइड, तो आप इनसाइड करोगे, अभी मैंने बॉर्डर हटा दिया, अदरवाइज ये क्या होता, ये इनसाइड आ जाता। दोबारा बॉर्डर बना देता हूँ आपकी सहूलियत के लिए। देखिए आ गया ना बॉर्डर के अंदर, और ये आउटसाइड। तो शॉर्ट हैंड किस तरीके से आप मेंशन करोगे, list style position image property कुछ नहीं लिखना आपको, सीधा लिस्ट टाइप लिखना है, लिस्ट स्टाइल लिखना है। उसके बाद आपको सबसे पहले उसका टाइप बताना है किस टाइप का आप चाहते हो, जो बुलेट्स है, स्क्वायर चाहते हो, सर्कल चाहते हो, डेसिमल चाहते हो, या नंबरिंग चाहते हो, अल्फ़ाबेट्स या आर्मेनियन या जो भी आप चाहते हो, ठीक है, रोमन चाहते हो। और दूसरा उसके बाद क्या होगा, उसका पोजीशन। पोजीशन के बाद थर्ड चीज़ क्या होगी, अगर आपको इमेज लगानी है, इमेज का आपको पता है, आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया था टेनर डॉट जी I F करके मेरी इमेज थी, आ गई इमेज, सही है। तो ये था अपना आज का जो टॉपिक था, जिसके अंदर स्टार्टिंग में हमने तीन डिस्कस कर लिए थे। आज के टॉपिक के अंदर हमने डिस्कस किया है लिस्ट स्टाइल पोजीशन, देन उसके बाद list style shorthand property, then colouring की लिस्ट को किस तरीके से आप कलर कर सकते हो सीएसएस में थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। दोस्तों ये था आज का अपना टॉपिक। आशा करता हूँ आपको टॉपिक समझ में आया होगा और उम्मीद रखता हूँ कि वीडियो देखने के बाद आप ज़रूर प्रैक्टिकली ट्राई करेंगे। मिलते हैं नए टॉपिक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.